Lab test report के साथ आज हम रिव्यू करने वाले हैं Abbzorb Nutrition के whey protein को। आज की वीडियो में अगेन हम एक प्रोटीन सप्लीमेंट को रिव्यू करने वाले हैं। प्रोडक्ट है आज हमारे पास Abbzorb Nutrition का whey protein. वन के जी की पैकिंग है और चॉकलेट फ्लेवर है मेरे पास। इस वीडियो में हम बात करेंगे इस प्रोडक्ट की पैकिंग के बारे में, इसकी न्यूट्रिशनल इन्फॉर्मेशन के बारे में, इसके अमीनो एसिड प्रोफाइल के बारे में, इसके इंग्रेडिएंट्स के बारे में, इसके फिल्ट्रेशन मेथड के बारे में, इसकी सर्विंग साइज एक्यूरेसी के बारे में, इसकी मिक्सिबिलिटी टेस्ट प्राइस के बारे में और बात करने वाले हैं इसकी lab test report के बारे में। तो बिना देरी किए चलिए शुरू करते हैं प्रोडक्ट की पैकिंग से। तो पैकिंग के लिए Abbzorb ने काफ़ी अच्छी क्वालिटी का प्लास्टिक इस्तेमाल किया है। प्रोडक्ट की जो पैकिंग है वो काफ़ी प्रीमियम क्वालिटी की लगती है। जब आप फर्स्ट टाइम प्रोडक्ट को ओपन करते हैं तो इसके अंदर एक सील दी होती है, उस सील के ऊपर एक स्कैन कोड दिया होता है जिसे आप स्कैन करके पता लगा सकते हैं कि आपके पास जो प्रोडक्ट है वो ओरिजिनल पहुंचा है या नहीं। प्रोडक्ट के ऊपर जो डिटेल्स दी गई हैं वो भी काफ़ी अच्छे से दी गई है। न्यूट्रिशनल इन्फॉर्मेशन से लेके फिल्ट्रेशन मेथड सारी डिटेल आपको प्रोडक्ट के ऊपर मिल जाती है। तो प्रोडक्ट की पैकिंग मैं बोलूँगा कि काफ़ी अच्छी क्वालिटी की है, बहुत ही डिटेल के साथ सारी चीज़ें प्रोडक्ट के ऊपर दी गई है। बात हो गई प्रोडक्ट की पैकिंग की। अब बात करते हैं इस प्रोडक्ट के न्यूट्रिशनल इन्फॉर्मेशन के बारे में। तो न्यूट्रिशनल इन्फॉर्मेशन में कंपनी ने लिखा है कि इसकी वन के जी की पैकिंग के अंदर आपको 29 सर्विंग मिलती है। एक सर्विंग का साइज़ है 34.5 ग्राम। साढ़े चौंतीस ग्राम के एक स्कूप के अंदर आपको 26.22 ग्राम प्रोटीन मिलता है, 2.16 ग्राम कार्बोहाइड्रेट्स मिलते हैं और 2.52 ग्राम फैट्स मिलते हैं। तो फैट और कार्बोहाइड्रेट की मात्रा दो ग्राम के अराउंड है। आप इसे ना के बराबर ही मान सकते हैं, ज़्यादा क्वांटिटी में नहीं है। प्रोटीन की बात करें तो एक स्कूप के अंदर है 26.22 ग्राम, जो कि हो जाता है 76%, जो कि काफ़ी अच्छी मात्रा के अंदर लगता है। लेकिन लगने से क्या होता है, 76% प्रोटीन नहीं होगा इसके अंदर, क्योंकि जो प्रोटीन लिखा है इसके ऊपर वो लिखा है ड्राई बेसिस पर। हमें जो प्रोटीन मिलता है वो मिलता है एज इज बेसिस पर। अब ड्राई बेसिस और एज इज बेसिस क्या होता है डिटेल में समझाऊंगा तो आप कंफ्यूज हो जाएंगे। सिंपल भाषा में समझाता हूं कि अगर किसी प्रोडक्ट के ऊपर ड्राई बेसिस पर प्रोटीन लिखा है तो उससे लगभग चार पाँच परसेंट आपको कम मिलता है एज इज बेसिस पर। एक्चुअल में आपको जो प्रोटीन मिलता है वो ड्राई बेसिस से चार पाँच परसेंट कम मिलता है, क्योंकि एज इज बेसिस में चार पाँच परसेंट मॉइस्चर भी आ जाता है, वाटर कंटेंट भी आ जाता है। तो इसमें अगर ड्राई बेसिस पर 76 परसेंट प्रोटीन है, तो एज इज़ बेसिस पर हम मान के चलते हैं कि 71 72 परसेंट के अराउंड प्रोटीन होना चाहिए। यानी कि एक्चुअल में जितना आपको प्रोटीन मिल रहा है वो अगर कंपनी मेंशन करके देती तो साढ़े चौबीस से पच्चीस ग्राम के अराउंड उन्हें कुछ प्रोटीन आपको मेंशन करके देना पड़ता। बस इतनी बात समझ लीजिए आप। ये मैं lab test report की बात नहीं कर रहा हूँ, ये एज इज़ बेसिस पर अगर कंपनी लिख कर देती तो उसकी बात हुई है। बात हो गई प्रोडक्ट की न्यूट्रिशनल इन्फॉर्मेशन के बारे में। अब बात करते हैं इस प्रोडक्ट की अमीनो एसिड प्रोफाइल के बारे में। तो अमीनो एसिड प्रोफाइल कंपनी ने लेबल के ऊपर दी हुई है। 100 ग्राम की अमीनो एसिड प्रोफाइल है वो भी दी गई है। एक स्कूप के जो अमीनो एसिड प्रोफाइल है वो भी दी गई है। तो अमीनो एसिड प्रोफाइल इसके प्रोटीन कंटेंट को मैच भी करती है। तो बेसिकली जो अमीनो एसिड प्रोफाइल दी गई है वो ठीक है प्रोडक्ट के ऊपर। बात हो गई प्रोडक्ट की अमीनो एसिड प्रोफाइल के बारे में। आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं इस प्रोडक्ट के इंग्रेडिएंट्स के बारे में। किन किन चीज़ों से मिलकर ये प्रोडक्ट बना है उनकी बात कर लेते हैं। तो सबसे पहला जो इंग्रेडिएंट है इसके अंदर वो है whey protein कंसंट्रेट, दूसरा है whey protein isolate. जो प्रोटीन मिल रहा है हमें एक स्कूप के अंदर 26.22 ग्राम ड्राई बेसिस पर, वो whey protein कंसंट्रेट और whey protein isolate से मिल रहा है। नेक्स्ट जो इंग्रेडिएंट है इसके अंदर वो है कोकोआ पाउडर। बेसिकली ये एक चॉकलेट फ्लेवर दे देता है आपके प्रोडक्ट को और इसमें कुछ प्रोटीन की मात्रा भी आ जाती है। तो whey protein के साथ साथ थोड़ा सा कोकोआ पाउडर से भी प्रोटीन आ रहा है इसके अंदर। नेक्स्ट जो इंग्रेडिएंट है इसके अंदर वो है thickener I N S four one five. Basically ये एक थिकनर होता है ज़ैंथन गम, उसका नाम है। तो ये आपके प्रोडक्ट को थिक करने के लिए, स्मूथ करने के लिए, आपके जो प्रोडक्ट का जो टेक्सचर है उसको इम्प्रूव करने के लिए थिकनर्स का इस्तेमाल किया जाता है, <clears throat> वो चीज़ है। नेक्स्ट जो इंग्रेडिएंट है इसके अंदर वो है एंजाइम प्रोटीएज। बेसिकली ये एक एंजाइम होता है जो आपकी बॉडी के अंदर प्रोटीन को डाइजेस्ट करने में हेल्प करता है। बेसिकली नेचुरली सॉरी नेचुरली भी हमारी बॉडी प्रो प्रोटीज जो प्रोटीन को डाइजेस्ट करने के लिए एंजाइम्स प्रोड्यूस करती है। अगर एक्स्ट्रा मिल रहा है जिसको प्रोटीन को डाइजेस्ट करने में थोड़ा इश्यू आता है तो उसके लिए बेसिकली ये एंजाइम प्रोटीएज हेल्प करने वाला है। नेक्स्ट जो इंग्रेडिएंट्स है इसके अंदर वो है सुक्रालोज और एस सल्फेम पोटेशियम। बेसिकली ये जो इंग्रेडिएंट्स है वो आर्टिफिशियल स्वीटनर है जो आपके प्रोडक्ट की कैलोरीज को इंक्रीज किए बिना उसको स्वीट करने के लिए इस्तेमाल किए जाते हैं। तो आर्टिफिशियल स्वीटनर है बेसिकली।
दो और इंग्रेडिएंट है इसके अंदर, वो इंग्रेडिएंट लिस्ट में नहीं है, नीचे दिए गए हैं। नीचे लिखा है कि इसके अंदर आर्टिफिशियल फ्लेवर है। जो चॉकलेट फ्लेवर है मेरे पास, इस प्रोडक्ट के चॉकलेट फ्लेवर को बनाने के लिए आर्टिफिशियल फ्लेवर्स का भी इस्तेमाल किया गया है। और लास्ट जो इंग्रेडिएंट है वो है सोया लेसिथिन। ये भी ऊपर इंग्रेडिएंट लिस्ट में नहीं है, नीचे दिया गया है। तो ये सोया लेसिथिन क्या होता है? बेसिकली ये एक इमल्सीफायर होता है, जो आपके प्रोडक्ट के अंदर फ्लेवर्स डाले जाते हैं, कलर्स डाले जाते हैं, वो अच्छे से मिक्स हो सकें, वो अलग अलग ना हो, प्रोडक्ट के अंदर लम्प्स ना क्रिएट हो, तो उसके लिए उसके लिए लेसिथिन्स का इस्तेमाल किया जाता है। तो वो चीज़ है, जस्ट नॉर्मल है। सोया प्रोटीन नहीं है इसके अंदर, नीचे लिखा भी गया है कि इसके अंदर सोया प्रोटीन नहीं है, सोया लेसिथिन है। तो ये प्रोटीन पाउडर्स के अंदर इस्तेमाल किया ही जाता है, इसके अंदर नहीं, जितने भी हम आप प्रोटीन पाउडर उठा लीजिएगा मार्केट के मार्केट से, उनके अंदर आपको लेसिथिन्स मिलेंगे ही, या फिर आ, आ, या तो सनफ्लावर लेसिथिन मिलेगा या सोया लेसिथिन मिल जाएगा, नॉर्मल चीज़ है। तो ये सारे इंग्रेडिएंट्स मिल जाते हैं हमें इसके अंदर। इन सभी चीज़ों से मिलकर ये जो प्रोटीन पाउडर है वो बना है। तो बात हो गई प्रोडक्ट के इंग्रेडिएंट्स की, आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं इस प्रोडक्ट के फिल्ट्रेशन मेथड के बारे में। तो फिल्ट्रेशन मेथड कंपनी ने लेबल के ऊपर लिखा हुआ है कि इसे ये अल्ट्रा फिल्टर्ड मेथड से फिल्टर किया गया है, जो कि एक नेचुरल फिल्ट्रेशन मेथड है whey protein को निकालने का। ये आप एक प्लस पॉइंट बोल सकते हैं इस प्रोडक्ट का, एक अच्छी बात बोल सकते हैं इस प्रोडक्ट की। तो नेचुरली फिल्टर्ड प्रोटीन मिल रहा है आपको। आ, बात करें अगर इस प्रोडक्ट की सर्विंग साइज एक्यूरेसी के बारे में, तो कंपनी ने लिखा है कि इसकी एक सर्विंग का साइज़ है साढ़े चौंतीस ग्राम। जब मैंने इसे अपने किचन वेइंग स्केल के ऊपर चेक किया तो वो तैंतीस ग्राम के अराउंड हुआ लेवल स्कूप। तो मैंने थोड़ा सा कम ले लिया था, मेरा स्कूप खाली था। अगर आप इसे अच्छे से फिल करके अगर आप स्कूप को इस्तेमाल करते हैं तो चौंतीस पैंतीस ग्राम का स्कूप हो जाएगा, यानी कि सर्विंग साइज़ एक्यूरेट ही आ रहा है। बात करें अगर इस प्रोडक्ट की मिक्सिबिलिटी की, तो प्रोडक्ट की मिक्सिबिलिटी बहुत ज़्यादा अच्छी नहीं है। 95-96% तक ये पानी के अंदर मिक्स हो जाता है, लेकिन 4-5% जो इसके जो पार्टिकल्स हैं वो रह जाते हैं, शेकर पर चिपक कर रह जाते हैं। काफ़ी अच्छे से मैंने मिक्स किया, फिर भी इसके जो तीन चार परसेंट पाँच परसेंट जो पार्टिकल्स है वो रह गए। तो प्रोडक्ट की पिक मिक्सिबिलिटी में बोलूँगा कि 95-96% तक है, 100% मिक्सिबिलिटी नहीं है। बात करें अगर इस प्रोडक्ट के टेस्ट की, तो चॉकलेट फ्लेवर का टेस्ट भी मुझे कुछ खास नहीं लगा। जब मैंने इसे टेस्ट किया तो इसके अंदर एक अजीब सी स्मेल आती है, जो आप दवाई यूज़ करते हैं खांसी की, वैसी कुछ हल्की सी स्मेल आती है, तो उसकी वजह से मुझे इसका टेस्ट अच्छा नहीं लगा।
मैंने एक दो आ, मेरे दोस्तों को और ट्राई करवाया, उन्होंने बोला कि उन्हें भी इतना अच्छा नहीं लगा इसका टेस्ट, क्योंकि इसके अंदर जो स्मेल है वो अजीब सा कुछ महसूस होता है आपको, उसके कारण मुझे शायद इसका टेस्ट अच्छा नहीं लगा। बात हो गई प्रोडक्ट के टेस्ट की। अब बात करते हैं इस प्रोडक्ट के प्राइस के बारे में। तो करंटली इनकी वेबसाइट पे आपको इसकी वन के जी की पैकिंग मिल जाती है लगभग बाईस सौ रुपये के अंदर। बाईस सौ रुपये के अंदर आपको इसकी ट्वेंटी नाइन सर्विंग मिलती है, यानी कि एक सर्विंग का प्राइस पड़ जाता है लगभग seventy five rupees. Seventy five rupees में अगर आपको पच्चीस छब्बीस ग्राम प्रोटीन मिलता है तो एक ग्राम प्रोटीन का प्राइस आपको पड़ जाता है लगभग तीन रुपये। तो करंटली मार्केट के अंदर हमें दो सवा दो रुपये के अंदर या ढाई रुपये से नीचे हाई क्वालिटी प्रोटीन मिल जाता है। एक gram protein, high quality protein सवा दो रुपये के अराउंड हमें मिल जाता है। इसके एक ग्राम प्रोटीन का प्राइस तीन रुपये के अराउंड पड़ रहा है। तो करंट मार्केट के हिसाब से मैं बोलूँगा कि इसका जो प्राइस है वो एक्सपेंसिव साइड में आ रहा है, हायर साइड में ही आ रहा है। बात हो गई प्रोडक्ट के प्राइस की। अब लास्ट में बात करते हैं इसकी lab test report की। देखते हैं कि इसकी lab test report कैसी आई है। तो मैंने इसकी lab test report करवाई है एक N A B L accredited laboratory से। तो कंपनी ने लिखा है कि इसके साढ़े चौंतीस ग्राम के एक स्कूप के अंदर आपको twenty six point two two gram protein मिलता है ड्राई बेसिस पर, यानी कि 100 ग्राम के अंदर आपको कंपनी 76% प्रोटीन बोल रही है ड्राई बेसिस पर। अगर हम कंपनी के प्रोटीन कंटेंट को एज इज बेसिस पर कन्वर्ट कर लें 4-5 परसेंट मॉइस्चर लगाकर, तो कंपनी के अनुसार इसमें साढ़े चौबीस या पच्चीस ग्राम के अराउंड तो कुछ प्रोटीन होना चाहिए। तो मेरी lab test report में रिजल्ट्स आए हैं कि इसके 100 ग्राम के अंदर आपको 63.08% ही प्रोटीन मिल रहा है एज इज बेसिस पर, यानी कि साढ़े चौंतीस ग्राम के एक स्कूप के अंदर आपको 21.7 ग्राम ही प्रोटीन मिल रहा है एज इज बेसिस पर। मेरी lab test report के रिजल्ट्स को अगर हम ड्राई बेसिस पर अज्यूम कर लें तो 4-5 परसेंट मॉइस्चर लगाकर, तो मेरी lab test report के अनुसार इसके अंदर आपको तेईस साढ़े तेईस ग्राम प्रोटीन मिलेगा ड्राई बेसिस पर। तो ले देकर बात यह है कि आप इसे ड्राई बेसिस पर मान लीजिए या एज इज बेसिस पर मान लीजिए, जितना कंपनी ने लिखा है उससे लगभग तीन ग्राम प्रोटीन कम है पर स्कूप के अंदर। तो ये इसकी lab test report है, ये इसका प्रोटीन कंटेंट है, ये इसके रिजल्ट्स हैं। रिपोर्ट आपके सामने है, रिजल्ट्स आपके सामने हैं। तो ये सारी डिटेल्स थी इस प्रोडक्ट के बारे में, ये मेरी राय थी इस प्रोडक्ट के बारे में। मुझे जैसा प्रोडक्ट लगा हमेशा की तरह मैंने आपको बता दिया है। प्रोडक्ट की पैकिंग से लेके lab test report सब कुछ आपके सामने रख दिया है। अब अगर आपको ये प्रोडक्ट ठीक लगता है तो आप इनकी वेबसाइट से जाके परचेज़ कर सकते हैं। अगर नहीं परचेज़ करना चाहते तो वो भी आपकी चॉइस है, आपका डिसीज़न है, मैं इसके बारे में कुछ नहीं कह सकता।
मैं हमेशा की तरह वही दो लाइनें बोलूँगा, घिसी पिटी लाइनें बोलूँगा कि अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। अगर आपको किसी और प्रोटीन सप्लीमेंट का रिव्यू चाहिए तो उसका नाम आप कमेंट में बता दीजिएगा। वैसे इस प्रोडक्ट का रिव्यू भी मैंने एक मेरे सब्सक्राइबर ने कमेंट किया था, मेरे भाई ने कमेंट किया था, तो उनकी रिक्वेस्ट पर मैंने ये रिव्यू किया है। अगर आपको किसी प्रोटीन सप्लीमेंट का रिव्यू चाहिए तो आप भी कमेंट में बता सकते हैं। बाकी वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। Bye bye.